नमस्कार, आप देख रहे हैं the fourth estate news network. मैं हूं रंजन। 11 दिसंबर 2021 एक अगर ऐतिहासिक दिन भी कहूं तो गलत नहीं होगा। अब ऐतिहासिक दिन क्यों कह रहा हूं मैं इसको, क्योंकि 11 दिसंबर 2021 को जो General House ki Meeting है वो होने जा रही है जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की। ऐसे में जो कॉरपोरेटर्स का गुस्सा था, नाराज़गी थी कि General House ki Meeting नहीं लग रही है, तो कहीं ना कहीं अब शायद उससे थोड़ी बहुत शांत भी हो, गुस्सा थोड़ा शांत हो, लेकिन कहीं ना कहीं General House ki Meeting सिर्फ एक दिन की है और उसमें भी ये क्लॉज है कि एक सवाल एक प्रस्ताव, ये किस हद तक जायज़ है और बाकी सारी चीज़ों पर बात करने के लिए और General House ki Meeting कितनी Hungamedaar रहने वाली है इस पर बात करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं corporator, independent corporator Amit Gupta ji. Sir, स्वागत आपका the fourth estate.
नमस्कार।
जी, सबसे पहले तो आपसे जानना चाहूँगा, General House ki Meeting लग रही है 11 तारीख को, 8 महीने के लंबे अंतराल के बाद, लंबी छुट्टियों के बाद, छुट्टियां छुट्टियों पे गई थी, लंबी छुट्टियों के बाद अब 11 तारीख को General House ki Meeting लग रही है। सबसे पहले तो कैसा फील हो रहा है और कितनी हंगामेदार ये मीटिंग रहने वाली है?
देखिए, अ, हंगामेदार मीटिंग तो होगी होगी या कुछ। देखिए, हमने जम्मू की डेवलपमेंट की बात करनी है, जम्मू के मुद्दों की बात करनी है, डोगरों की बात करनी है। हर कॉरपोरेटर अपने वार्ड की डेवलपमेंट की बात करेगा और हमने जम्मू को कैसे स्मार्ट बनाना है, हमारी प्लानिंग होनी चाहिए। House is the supreme power. जब हाउस नहीं लगेगा, आप बंद कमरे में मीटिंग करके फैसले लेंगे तो वो तो गलत बात है। फैसले गलत बात इसलिए है क्योंकि फिर भ्रष्टाचार सामने दिखता है। जब आप डेवलपमेंट की बात करते हैं, ओपन होना चाहिए। हम यहाँ पे ये काम करना चाहते हैं, हाउस को मंजूर है या नहीं है। ये एक्ट में साफ-साफ लिखा हुआ है कि हमने जम्मू को एक अच्छा मॉडल स्मार्ट सिटी हमारे देश के प्रधानमंत्री ने दी है। हमें खुश होना चाहिए कि हमारे देश के प्रधानमंत्री को जम्मू कश्मीर से प्यार है, उन्होंने स्मार्ट सिटी दी है। मगर यहाँ के कुछ ऐसे डिपार्टमेंट ऑफिसर हैं जो मजाक बना के रख दिया उन्होंने स्मार्ट सिटी का ही। आप ग्राउंड में देखिए, टेंडर पहले लगे हुए हैं, वो कहते हैं स्मार्ट सिटी बना रहे हैं, प्लानिंग कुछ नहीं है। ये प्रस्ताव हाउस में आना चाहिए, हमें कहाँ कहाँ काम कराना चाहिए स्मार्ट सिटी का, और आम जनता को ये पता होना चाहिए स्मार्ट सिटी होती क्या है। मुझे लगता है आपके, अ, चैनल के माध्यम से बनाना चाहता हूँ, फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट लोगों को ये नहीं पता होगा कि स्मार्ट सिटी का क्या बेनिफिट है और स्मार्ट सिटी होती क्या है। और जो अधिकारी हैं स्मार्ट सिटी के, उनका डायरेक्शन ही अलग है। स्मार्ट सिटी बेसिकली ये होती है, लोगों को साफ पानी मिलना चाहिए, पीएचई का पानी अच्छी तरह मिलना चाहिए, चौबीस घंटे मिलना चाहिए, जब भी वो अपना नल खोले और पानी उनके घर पे मिलना चाहिए। और ल-, अपने पीडीडी डिपार्टमेंट बिजली चौबीस घंटे मिलनी चाहिए, ये स्मार्ट सिटी का हिस्सा है। अब वायरिंग देखिए, तारें देखिए लमक रही हैं खंभों पे, ये अंडरग्राउंड होनी चाहिए, वो बाहर है। और अन-, फैसिलिटी और ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी होनी चाहिए, ये स्मार्ट सिटी का मेन महत्व है। और जितने हमारे, और मैंने इस बार जो मैंने आपके चैनल से माध्यम से बताना चाहता हूँ कि इस बार जो मैंने प्रस्ताव डाला है, हमारे जितने हिंदू मंदिर हैं, गुरुद्वारे गुरुद्वारे हैं, मस्जिद हैं, पीर बाबे हैं और चर्च स्मार्ट सिटी में लाना चाहता हूँ और उसका पैसा स्मार्ट सिटी में लगे। इन्होंने पता नहीं कहाँ मेयर साहब ने प्लानिंग की हुई है कि हमने अपने जितने भी मंदिर, गुरुद्वारा, चर्च और मस्जिद, पीर बाबे जो हेरिटेज हैं, इनको बाहर क्यों रखा है स्मार्ट सिटी में। ये हमारा स्मार्ट सिटी में होना चाहिए, ये मेरा सबसे बड़ा प्रस्ताव रहेगा। मैं बाकी कॉरपोरेटर से भी अपील करता हूँ कि ये जम्मू के लोगों की एक धर्म की आस्था भी है और जम्मू के लिए बहुत बड़ी बात है। अगर स्मार्ट सिटी में मंदिर, गुरुद्वारा, मस्जिद, चर्च आएंगे, पीर बाबे आएंगे, जो हेरिटेज है और इम्पोर्टेंट जो मंदिर है यहाँ पे टूरिस्ट जाता है, वो स्मार्ट सिटी में उसका पैसा लगना चाहिए और स्मार्ट सिटी के दायरे में आने चाहिए कि हम और अच्छा अपना जम्मू को स्मार्ट कर सकें।
जी। जी।
और हमारा जम्मू का एक मेन एक टैग मिला हुआ है, सिटी ऑफ टेम्पल।
जी बिल्कुल।
आप जब भी कभी गूगल में सर्च करें, जम्मू को सिटी ऑफ टेम्पल कहा जाता है और हमने अपने टेम्पल को ही इग्नोर किया गया है स्मार्ट सिटी में। बड़े दुख से कहना पड़ता है कि हमारे स्टेट को, हमारे जम्मू शहर को सिटी ऑफ टेम्पल, मंदिरों का शहर कहा जाता है और मंदिर को शहरों, मंदिर जितने भी हैं स्मार्ट सिटी से बाहर निकाले हैं। और मेरा प्रस्ताव रहेगा और मैं सब कॉरपोरेटर से अपील करता हूँ, ये प्रस्ताव पास किया जाए हाउस में कि हम जितने हमारे मंदिर, गुरुद्वारा, चर्च और पीर बाबे हैं, ये स्मार्ट सिटी के दायरे में आने चाहिए।
जी, एक चीज़ आपसे जानना चाहूँगा, आपने प्रस्ताव की बात की कि आपने प्रस्ताव रखा है कि स्मार्ट, ये जो जितने भी लोग मंदिर वगैरह हैं, ये सब मस्जिद हैं, चर्च जो भी है, ये स्मार्ट सिटी के दायरे में आना चाहिए। अब प्रस्ताव पे ही मैं अगर बात करूं तो एक सवाल एक प्रस्ताव की बात इस मीटिंग में कही गई है, किस हद तक जायज़?
देखिए, प्रस्ताव भी एक दो होने चाहिए और क्वेश्चन भी दो या तीन होने चाहिए। क्यों, वार्ड में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत है, हर वार्ड, हर कॉरपोरेटर वार्ड वो एक क्वेश्चन डालेगा, जब कॉरपोरेटर वो अपने वार्ड की बात नहीं रख पाएगा। और सबसे बड़ी बात है टाइम, एक दिन का हाउस रखा है, इनको दो दिन बढ़ाना।
मैं वही, हाँ, वही वो चीज़ भी देखी जाए तो आठ महीने के आठ महीने के लंबे अंतराल के बाद जो है हाउस लगा और उस वो भी एक दिन के लिए हाउस लगा है, तो क्या लगता है एक दिन में ये सब चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी, मुद्दे सुलझ जाएंगे, या फिर इनको कम से कम दो तीन दिन तक हाउस लगाना चाहिए था?
देखिए, मेयर साहब का विज़न नहीं है, सबसे इम्पोर्टेंट है विज़न होना चाहिए। उनकी सोच और विज़न में बड़ा दुख लगता है। अगर ये हाउस भी कैसे लग रहा है, ये अपोजिशन के हमारे Independent Corporator और कांग्रेस के कॉरपोरेटर ने प्रोटेस्ट किया है और तभी ये हाउस लग रहा है। हर बार हम मीडिया में आते थे, कभी गेट बंद कर देते थे, प्रोटेस्ट।
वो तो कंटिन्यूस आपका दिख रहा था कि आप लगातार जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे ताकि हाउस लगता, लेकिन अब हाउस लगा है वो भी एक दिन के लिए लगा है और उसमें भी एक प्रस्ताव एक सवाल का जवाब रखा गया है, तो ये क्या लगता है आपको, ये सिर्फ खानापूर्ति की गई है?
सिर्फ खाना, बिल्कुल आपकी बात सही है, खाना पूर्ति है। देखिए, हमें जम्मू को स्मार्ट बनाना है, जम्मू की जो लोग हैं, जनता है, इनकी हमें मेन है हम, हमारा जो मोटो लेके आए हैं, हमने ये मोटो लाया था कि हम जीत के आएंगे, लोगों को फैसिलिटी देंगे, सुविधा देंगे। और जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का भी ये रोल बनता है कि हम जम्मू को सुविधा दें, आम जनता को हेल्थ उनकी अच्छी रखें, सफाई अच्छे तरीके से हो। उनका मेन जैसे डेंगू चला था, डेंगू में फॉगिंग कम हुई, पांच मशीनें थी, ये ले ना पाए, बड़ी बड़ी ऐसी बातें, जैसे अभी येलो लाइन की बात हो, बिजनेसमैन को तंग किया जा रहा है, मतलब ये प्लानिंग से काम होता है, ये बैठ के मिलजुल के कॉरपोरेट को इन्वॉल्व करके काम होता है। ये वही है ना, आप बंद कमरे में कोई आर्डर निकालेंगे वो गलत बात है।
सर, आपने येलो लाइन की बात छेड़ी तो येलो लाइनिंग पे बात करूंगा। येलो लाइनिंग को लेकर या फिर डिमोलिशन ड्राइव्स को लेकर कई सारे कॉरपोरेटर्स का ये कहना था कि ये सब चीज़ें जो है अकॉर्डिंग टू बुक्स नहीं हो रही हैं।
बिल्कुल आपकी बात सही है, हाउस लगना चाहिए, हाउस में प्रस्ताव होना चाहिए। देखिए, मैंने और गौरव चोपड़ा और अनु बाली ने प्रोटेस्ट किया, हमने जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का गेट बंद किया कि हम जम्मू के जनता के साथ प्यार है हमें, हमें उन पे, वो हम पे विश्वास करते हैं और हमने जम्मू के बिजनेसमैन और जम्मू के लोगों की हक की बात की कि आप गलत कर रहे हैं। देखिए, ये मिल हमारा जो जम्मू शहर है, ओल्ड सिटी है, ये येलो लाइन मेन ये गांधीनगर त्रिकुटा छन्नी वाली साइड होती है, वहाँ पे पच्चीस पच्चीस फुट की, तीस तीस फुट की सड़कें हो, सड़कें हैं, चौड़ी रोडें हैं, वहाँ पे जन बड़े बड़े मॉल्स हैं, बड़े बड़े शोरूम हैं, वहाँ पे होता है।
दुकानें, सड़कें हैं।
ये ओल्ड सिटी है, ओल्ड सिटी को आप कितना अंदर करेंगे, कितनी दुकानदार, आगे दुकानदार पीसा हुआ है, बिजनेसमैन कोविड के दौरान उनके काम नहीं चल रहे, उनके परिवार का खर्चा, बच्चों की फीस का खर्चा, ट्यूशन का खर्चा, घर परिवार चलाना इतना मुश्किल हो चुका है। ये अभी आप डंडा नहीं चला सकते, ये मिलजुल के बैठ के हम भी चाहते हैं हमारा जम्मू स्मार्ट बने, हम अपने जम्मू को बाहर से जो टूरिस्ट आता है उसको देखें, जम्मू में आए उनको चेंज दिखे। मेरा खुद पर्सनली टूरिस्ट के साथ राब्ता रहता है, क्यों मेरा खुद ड्राई फ्रूट का काम है हरी मार्केट में, और मुझे पता है जब टूरिस्ट आता है तो ये कहता है जम्मू में क्या देखने वाला है, एक रघुनाथ मंदिर, एक काली वाली माता का मंदिर है, हमारी जो कुल देवी कुल माता है, हमारी जम्मू की शान है, उनके बस दो ही मंदिर दिखते हैं, बाकी मंदिरों में जाते नहीं हैं। जो नई चीज़ लानी चाहिए। अब मेरी उम्र भी चालीस हो रही है तो मैंने भी यही चीज़ देखा, बा, बा, एक बागे बाहू गार्डन, एक काली माता पीर खो मंदिर, एक रघुनाथ मंदिर, बाकी क्या है देखने वाला। और जम्मू को डेवलप नहीं किया, जैसे लेक का प्रोजेक्ट नहीं चल रहा, उसको चल आर्टिफिशियल लेक।
आर्टिफिशियल लेक, आपने लेक के लेक के प्रोजेक्ट की बात करें तो आर्टिफिशियल लेक बनने वाली थी। पिछले टाइम पे भी, कुछ टाइम पहले भी उसके लिए कहा गया कि बन जाएगी, जल्दी बनेगी। इस पे एलजी साहब ने भी थोड़ा सा वो किया, ज़ोर किया, लेकिन कहीं पर उसका कुछ होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। और वो जो साबरमती रिवर फ्रंट के तर्ज पर यहाँ पर कहा जा रहा था कि ये तवी रिवर फ्रंट बनेगा, उसकी तरफ भी कुछ वैसा होता हुआ नहीं दिख रहा है। तो क्या कहना चाहेंगे इस चीज़ पर?
देखिए, जम्मू की जनता का सपना है, ये सपना ही रह जाएगा, ये पता नहीं कब होगा।
नहीं सर, सपना सपना भी नहीं बोल सकते, एक बार बरसातों में दिखा था थोड़ा बहुत, झलक दिखी थी थोड़ी बहुत।
हमें बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात सही है। देखिए, आपको पता ही हम जो बोलेंगे स्पष्ट बोलेंगे। देखिए, अगर मेयर साहब हमारे साथ बैठ के टेबल में बात करें, सब कॉरपोरेटर को बुलाएं, बताएं, इन्होंने कभी मीटिंग नहीं की। वो चाहते ही कॉरपोरेटर को बुलाते हैं, टेबल में बैठाते हैं, बात करते हैं, चले जाते हैं। हम चाहते हैं जो लोग आम जनता की आवाज़ उठाते हैं, जो ऐसे कॉरपोरेटर हैं, अब पांच कॉरपोरेटर इंडिपेंडेंट ले लीजिए, पांच कांग्रेस के ले लीजिए, पांच बीजेपी के ले लीजिए, अब बैठ के टेबल पे बात कीजिए, हमने जम्मू को कैसे चलाना है, जम्मू को कैसे स्मार्ट बनाना है। उससे क्या होता है, हम एक एक होके हम जम्मू को स्मार्ट बनाएं और ये लोग कहें अच्छे कॉरपोरेटर, अच्छे मेयर, डिप्टी मेयर, चेयरमैन आए थे और जम्मू को अच्छा बना के जा रहे हैं। मगर बिल्कुल
और बिल्कुल कहीं ना कहीं पार्टी को साइड पर रखकर एक जगह एकदम से आपस में तालमेल बनाकर आपका ये ये कहना चाहता हूँ।
बिल्कुल, मैं कहता हूँ पार्टी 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 से उठ के बीजेपी अलग कर दो, कांग्रेस अलग कर दे, इंडिपेंडेंट, सिर्फ ओनली फॉर कॉरपोरेटर। कॉरपोरेटर बैठ के बात करेंगे जम्मू को कैसे हमने स्मार्ट बनाना है, जम्मू का क्या विज़न है। और हम चाहते हैं आने वाले टाइम में हमारा जब अब दो, डेढ़ दो साल रह गया और लोग कहें अच्छे कॉरपोरेटर आए थे, अच्छी टीम आई थी, अच्छे मेयर, डिप्टी मेयर, चेयरमैन आए थे, जम्मू को अच्छा बना के गए हैं, मगर फिर जम्मू वही का वही रहा। चेंज क्या दिखा? गलियां नालियां तो पहले ही बनती थी, जब हम छोटे थे तब से देखते हैं गलियां नालियां बन रही हैं, काम हो रहे हैं, मगर चेंज क्या दिखा? हम चाहते चेंज। हम आने वाली जनरेशन को क्या बताएंगे? अब मेरे ही बच्चे मेरे से पूछेंगे पापा आपने क्या किया, मैं उनको क्या जवाब दूंगा? मैंने ये वाली गली बनाई, ये नाली। वो तो कहेंगे पापा ये तो पहले भी बनती थी, हम भी बड़े हो चुके हैं, आज ये गली टूटेगी, पाँच साल बाद फिर बन जाएगी। मगर हम चाहते चेंज, नया सिस्टम, नया नया सोच, नई थिंकिंग। जैसे हमारे देश देश के प्रधानमंत्री का एक विज़न है, सबका साथ सबका वि, वि, विकास, सबको लेके चल रहे हैं साथ। मगर हमारे जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में क्या बात हो रही है, वो बीजेपी की, आपको सत्ता पूरी बीजेपी की है, उनको सोच नहीं आती सबको मिलजुल के बैठ के काम करें। और बड़े दुख से कहना पड़ता है, चेंज नहीं दिख रहा। देखो पीएचई की पाइपें, लोग गंदा पानी पी रहे हैं, पीएचई हमारे कॉरपोरेशन के पास आ गई तब भी लोग गंदा पानी पी रहे हैं, क्या चेंज दिखा? हम डीसी साहब के पास मैं गया, डी काम साहब के पास किया, एक्शन किया, मगर जब उनको फ़ोन ये हैं डीसी डी काम के, मगर ग्राउंड में एक्शन नहीं हुआ। वो कहते हैं पैसे नहीं हैं, वो पिक एंड चूज़ के पैसे लग जाते हैं कहीं कहीं, जिसकी सत्ता में है तो वो चल जाता है। मगर हमें दुख इस बात का है कि हम इंडिपेंडेंट हैं तभी हमारे काम नहीं हो रहे, क्योंकि हम बोलते हैं हमेशा सच बात ग्राउंड में बोलते हैं।
सर एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ अगर और देखी जाए, आ, कुछ कॉरपोरेटर्स ऐसे भी हैं, आ, नाम नहीं लूँगा, बेशक सामने ना बोलते हो, अगेंस्ट ना बोलते हो, लेकिन दबे पाँव वो ये चीज़ कहते हैं, कहने से भी नहीं हिचकते कि जो इस वक्त यहाँ पर जेएमसी में हो रहा है, चाहे इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट कॉरपोरेटर्स के साथ या बाकी कॉरपोरेटर्स के साथ या फिर जम्मू की आम जनता के साथ, वो गलत हो रहा है।
बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है। वो मीडिया के आगे सामने कुछ बोलते हैं, मगर जब आपका ऑफ हो जाता है, जब लाइव चैनल ऑफ हो जाता है तो बैठ के आपके साथ गप्पे भी लगाते हैं, चाय का प्याला भी पीते होंगे, तो वो सच बोलेंगे। उनकी मजबूरी है ना, क्या बोले, पार्टी के साथ भी उन्होंने चलना है, वो अगर पार्टी के साथ नहीं चलेंगे तो उनको पार्टी से बाहर निकाल दिया जाएगा। मगर इन, मैं ये कहना चाहता हूँ, पार्टी पॉलिटिक्स से उठ के बात कीजिए, जम्मू के लोगों की बात कीजिए, डेवलपमेंट की बात कीजिए, यूथ की बात कीजिए, जम्मू को कैसे डेवलपमेंट किया जाए, कैसे आगे बढ़ाए। मैं भी परसों टीवी में देख रहा था, मोबाइल में आपको पता है, चैनल में पूरे पूरे इंडिया के जितने ज़्यादातर चीफ मिनिस्टर हैं, जो बड़े बड़े लीडर हैं, उनका इंटरव्यू चल रहा है। और हमारा जम्मू जे के अनएम्प्लॉयमेंट में नंबर वन जा रहा है। बड़े दुख से कहना पड़ता है, जब मैंने न्यूज़ सुनी तो बड़ा फील भी हुआ, हमारा यूथ और हमारे लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट में जम्मू कश्मीर नंबर वन जा रहा है। मतलब यहाँ पे नौकरियों का कंगाल पड़ा हुआ है, यहाँ पे बच्चों को, यूथ को नौकरी नहीं है। वो बड़े दुख से मैंने, मुझे भी फील हुआ, मैंने दो दस मिनट सोचता रहा।
सर जिनकी यहाँ पे जिनकी जिनकी ज्वाइनिंग, जिनकी नौकरी लगती भी उनकी ज्वाइनिंग नहीं हो पा रही, तो आप नौकरी की तो बात दूर ही।
बिल्कुल, देखिए, बड़ा सिस्टम को चेंज करना पड़ेगा, जम्मू को साथ होना पड़ेगा। जम्मू पता नहीं कि जम्मू के लोगों को क्या हो गया है। मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, जम्मू को एक होना पड़ेगा, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई को एक होना पड़ेगा, एक मंच पे आना पड़ेगा। हमें ये चीज़ें लद्दाख वालों से सीखनी पड़ेंगी। लद्दाख में क्या होता है, बीजेपी की लोग भी होते हैं लीडर्स, कांग्रेस के भी होते हैं, एनसी के भी होते हैं, पीडीपी के भी होते हैं, इंडिपेंडेंट लीडर्स भी होते हैं, मगर वो हक की बात करते हैं, टेबल में बैठते हैं, वो लद्दाख के लद्दाख के लिए बात करते हैं।
लद्दाख के लिए बात वैसा ही चाहते हैं कि आप जम्मू में भी वैसा ही हो।
वैसे ही जम्मू में भी ऐसा होना चाहिए कि हमें सबको एक होके जम्मू की आवाज़ को बनना पड़ेगा, जम्मू को लेके चलना पड़ेगा, हमें यूथ की बात करनी पड़ेगी, डेवलपमेंट की बात करनी पड़ेगी, हमें जम्मू की हक की बात करनी पड़ेगी। हमें इतना सीखना पड़ेगा लद्दाख वालों को। बेशक यूटी लगी है, मगर यूटी के रूल नहीं वहाँ पे लागू होते हैं, वहाँ के उनके वही अपने रूल लागू हो रहे हैं। ये चीज़ें हमें सीखनी पड़ेगी, हमें सबको एक मंच पे, एक टेबल पे बैठ के काम करना पड़ेगा। अगर हम जम्मू की डेवलपमेंट की बात करें, जम्मू को अच्छा बनाने की बात करें, जम्मू को स्मार्ट बनाने की बात करें, जम्मू के यूथ की बात करें, उनकी रोज़गार की बात करें, हम जम्मू के बच्चों को रोज़गार कैसे दे सके, टूरिज़्म की बात करनी पड़े, जम्मू में कैसे टूरिज़्म बढ़ाया जाए, हम जम्मू के जो दुकानदार भाई हैं जिनका अखरोट ड्राई फ्रूट का काम है, शालों का काम है, टैक्सी वालों का काम है, होटल इंडस्ट्री का काम है, कितना जो भी टूरिज़्म के साथ रिलेटिव लोग हैं उनको हम कैसे रोज़गार दे सकें।
उनका काम किस प्रकार से बढ़े?
कि जम्मू में टूरिज़्म नहीं रुक रहा, जम्मू में जो टूरिस्ट आता है वो सीधे डायरेक्ट कश्मीर जाता है। आपको ये भी आपके चैनल से माध्यम से बता दूं कि दिल्ली से कश्मीर की टिकट पैंतालीस सौ की या चार हज़ार की होती है और जम्मू से दिल्ली से जम्मू आना पड़ता है उसकी छः हज़ार की टिकट होती है। देखिए, गवर्नमेंट की पॉलिसी ऐसी बना के गई, पॉलिसी बनाई हुई है कि अब डायरेक्ट दिल्ली से कश्मीर के लिए आपको पैंतालीस सौ या पाँच हज़ार की टिकट मिलेगी। वो टूरिस्ट जम्मू क्यों आएगा? वो डायरेक्ट कश्मीर जाएगा। अगर वो जम्मू की टिकट लेता है तो उसको यहाँ से टैक्सी लेके कश्मीर जाना पड़ेगा, उसको डबल चार्ज पड़ेगा, डबल खर्चा पड़ेगा। गवर्नमेंट की पॉलिसी ऐसी बना के रखी है। अभी डिस्टेंस दिल्ली से कश्मीर का डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है और दिल्ली से जम्मू का डिस्टेंस कम है, मगर यहाँ की टिकट, एयर टिकट महंगी है। बड़े बड़ी चीज़ें पॉलिसी को चेंज लाना पड़ेगा।
सर एक चीज़ एक चीज़ चलते चलते आपसे बात करना चाहूँगा, आखिरी सवाल रहेगा, General House ki Meeting लग रही है, एक तो आपने अपना प्रस्ताव बता दिया आपने क्या रखा है, उसके अलावा मेन फोकस इस मीटिंग में क्या रखने वाला है, सबसे ज़्यादा मेन फोकस?
बिल्कुल
और क्या एक और चीज़ आपसे पूछना होगा, क्या इसमें यह आवाज़ भी उठेगी कि General House ki Meeting अब कॉन्टिन्यूसली लगाई जाए?
बिल्कुल, हमारा पहले भी एक डिबेट हुई थी किसी चैनल में, वहाँ पे बीजेपी के भी स्पोक पर्सन आए थे, कांग्रेस के भी स्पोक पर्सन थे और मैं भी था। उन्होंने वादा किया अगर एक दिन छोड़ के तीन दिन करेंगे मीटिंग। अब देखते हैं वो अपने वादे पे कायम रहते हैं या नहीं रहते हैं, मगर होनी चाहिए। देखिए, अगर जम्मू की जनता से हमें प्यार है, अगर उनको भी प्यार है, डोगरों के साथ प्यार है, जम्मू को डेवलप करना है, जम्मू को स्मार्ट बनाना है, जम्मू की यूथ की बात करनी है, तो हमें एक होके इसको, जैसे पार्लियामेंट राज्यसभा एक दिन छोड़ के हफ्ता हफ्ता चलती है, वैसे इसको चलाना पड़ेगा। अगर जम्मू की बेहतरीन के लिए काम करना पड़ेगा, अच्छी सोच के साथ चलना पड़ेगा, तो हमें दो दिन छोड़ के तीन दिन हाउस लगाएं और एक एजेंडा होना चाहिए, फोकस होना।
और मेन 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 फोकस।
और देखिए, मैं वही कह रहा हूँ, एक विज़न होता है। मेयर साहब को सबको पार्टी के साथ बैठ के, सब कॉरपोरेटर के साथ बैठ के एक बैठ के एक मंथन करना पड़ेगा कि हम जम्मू को कैसे डेवलपमेंट करें, और हाउस में जो प्रस्ताव पास होगा उसको जो ज़बरदस्ती करके वो पास करा के, सेक्टर से मूव करा के, सरकार से पास करा के वो लागू करना चाहिए जम्मू के जनता के हित की बात के लिए। एक विज़न बनता है, एक सिस्टम बनता है, मगर वो सिस्टम नहीं बन रहा। तालमेल की बहुत कमी है। बीजेपी की कॉरपोरेटर की मजबूरी है, वो पार्टी के साथ चल रहे हैं, मगर ऑफलाइन जब मीडिया के होते हैं तो वो कहते हैं जी गलत हो रहा है। बड़े दुख से कहना पड़ता है, मगर मेयर साहब को सोचना पड़ेगा, बीजेपी पार्टी को भी सोचना पड़ेगा, ये गलत कर रहे हैं, सही कर रहे हैं। यही आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
नमस्कार।
ये थे मेरे साथ अमित गुप्ता जी, जो Independent Corporator हैं वार्ड नंबर 19 के। अ, इनका यही कहना है कि बेशक जो मीटिंग्स हैं वो चल रही हैं, General House ki Meeting लगने वाली है, हंगामेदार भी ज़रूर रहेगी कुछ ना कुछ हद तक। और साथ ही साथ ये चीज़ भी इनका कहना था कि इकट्ठे होकर, एक साथ होकर जो है काम करने की ज़रूरत है, तभी जम्मू का विकास हो पाएगा और जम्मू जो है एक स्मार्ट सिटी कहला पाएगा और जम्मू में जो, जो स्मार्ट सिटी को लेकर काम है वो तेज़ हो पाएंगे। आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग कम, आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय रख सकते हैं। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।